आचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। सदाशिवसमारम्भां शङ्कराचार्यमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्पराम्। श्रुतिस्मृतिपुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शङ्करं लोकशङ्करम्। भिद्यते हृदयग्रन्थि छिद्यन्ते सर्वसंशयाः क्षीयन्ते चास्य कर्माणि तस्मिन् दृष्टे परावरे। हिरण्मये परे कोशे विरजं ब्रह्म निष्कलम् तच्छुभ्रं ज्योतिषां ज्योति तद्यदात्मविदो विदुः। न तत्र सूर्यो भाति न चन्द्रतारकम् नेमा विद्युतो भान्ति कुतोऽयमग्निः। तमेव भान्तमनुभाति सर्वम् तस्य भासा सर्वमिदं विभाति।
ये तीन मंत्र, नौवां, दसवां और ग्यारहवां, ये तीन मंत्र के लिए भाष्यकार ने कहा, जो पूर्व में बताया जा चुका है परमात्मा का स्वरूप क्या, उसकी प्राप्ति का उपाय क्या और फल क्या, उसी का एक प्रकार से उपसंहार किया जा रहा है। जो हिरण्मय परे कोशे, जो ऐसा बताया कि वह प्रकाशमय है, हृदयाकाश में वह विराजमान है, परब्रह्म निष्कल स्वरूप, वह परम शुद्ध है, ज्योतियों की भी ज्योति है। तो उस परमात्मा को किसके द्वारा हम जानेंगे? अगर ऐसा परमात्मा है, ब्रह्म है, अपनी आत्मा में विराजमान, तो उसको हम किसके द्वारा जानेंगे? किसके द्वारा? तो न तत्र वाग्गच्छति, न चक्षुर्गच्छति, न मनो, न विद्मः, न विजानामः। हम ऐसा नहीं बता सकते। कैसे? क्यों? क्योंकि अपना आत्मा स्वयं प्रकाश है, उसको किसी और प्रकाश की जरूरत नहीं। जैसे मैं जिंदा हूं, मैं जिंदा हूं, ये आप आंख से जानोगे कि कान से, मन से जानोगे कि बुद्धि से? मैं जिंदा हूं, इसके लिए मन की भी जरूरत नहीं है, आंख, कान, हाथ, पांव की भी जरूरत नहीं है। मैं जीवित हूं, ये तो अपना स्वयं अपना स्वरूप है, तो उसको बाहर के किसी और सहायक की जरूरत नहीं है। ठीक उसी प्रकार से जो अपना स्वरूप है उसको ये बाहर वाला सूर्य प्रकाशित नहीं कर सकते, ये सूर्य की रोशनी में उसको नहीं देख सकते, क्योंकि उसका भी प्रकाशक, वो भी पता कब लगता है? जब मैं जिंदा हूँ, मैं चेतन हूँ, अपने चेतन स्वरूप का भान होता है तो जगत की प्रतीति होती, तो सूर्य चंद्र भी हमको दिखाई पड़ते हैं। तो अपने स्वरूप का प्रकाशक ये नहीं हो सकता। भाष्य देखो, इसका अर्थ देख लिया था। न तत्र तस्मिन् स्वात्मभूते ब्रह्मणि सर्व अवभासकोऽपि सूर्यो भाति। देखो, ना तत्र, ना को बाद में ले आना। हाँ, तत्र, तत्र माने उस अपने स्वरूप में, तस्मिन अपने स्वरूप में, कौन? स्वात्मभूते, जो अपना अंतरात्मा का परमात्मा स्वरूप है, वही ब्रह्म स्वरूप है। सर्व अवभास का सारे जगत को प्रकाशित करने वाला वही है।
न तत्र सूर्यो भाति, उसको सूर्य प्रकाशित नहीं कर सकता। तद ब्रह्म न प्रकाशित इत्यर्थः। अरे अपनी आत्मा को वो सूर्य भी प्रकाशित नहीं, क्योंकि अपना आत्मा ही ब्रह्म है, अपना आत्मा ही तो ब्रह्म है, तो उसको कोई भी हाँ, प्रकाशित नहीं कर सकता। सा ही तस्यैव भाषा सर्वम अन्यत अनात्मजानम जातम प्रकाशयत इत्यर्थः, न तो तस्य स्वतः प्रकाशन सामर्थ्यम। एक पंक्ति भाष्यकार ऐसा लिख रहे हैं कि साही, साही, साही माने अपने आत्मा के ही, सामान्य वो अपना आत्मा, साही तस्यैव भाषा, जब वो प्रकाशित होता है, मैं अपना चेतन हूं, तभी सर्वम अन्यत, जितना भी कुछ है, अनात्म जातम जड़ पदार्थ, जितनी भी चीजें हैं, उन सब को आप पहले स्वतः हो तब जानते हो। बस वही चीज, मैं हूं तो मैंने देखा मेज है, मैंने देखा कमरा है, मैंने देखा वस्त्र है, सब कुछ कब होता है? जब मैं हूं। तो सारा अनात्म जगत, जड़ पदार्थ, सब का सब मेरे होने पर है। अरे सीधी सी बात है, आप मरे जग परलय। हाँ, हमको इतना सा लगता है, आप हो तो दुनिया है, आप नहीं हो तो दुनिया की कोई सत्ता नहीं। अपने आत्मस्वरूप को जानो, फिर वही अपना आत्मा है, हाँ, वही अपना आत्मस्वरूप है। हाँ ठीक। अब देखो उसी बात को, जैसे सूर्य की बात को ले आए, अब उसको आगे के पूरे में, तथा ना चंद्र तारकम ना इमा विद्युतो भांति कुतो अयम अग्नि अस्मद गोचरा। तथा ना चंद्र, उसको चंद्रमा भी प्रकाशित नहीं कर सकते, तारकम तारे भी प्रकाशित नहीं कर सकते, ना इमा विद्युतो, ये जो कड़कने वाली चमकने वाली बिजली है वो भी उसको प्रकाशित नहीं। तो कुतः अयम अस्मद, ये जो सामने अग्नि प्रकाशित हो रही, अग्नि जल रही और महात्मा जी उसके सामने बैठ के अपने शिष्य को समझा रहे हैं, तो ये अग्नि क्या प्रकाशित करेगी? जब सूर्य नहीं, चंद्रमा नहीं, विद्युत नहीं, तो ये छोटी सी अग्नि क्या अपनी आत्मा को प्रकाशित करेगी? क्योंकि मैं हूं तभी सबकी सत्ता है, जैसे स्वप्न जगत में। किम बहुना, और क्या कहें, किम बहुना माने और क्या कहें, यत इदम जगत भाति तत् तमेव परमेश्वरम स्वतो भारूपत्वात् भांतम दीप्यमानम अनुभाति अनुदीप्यते। और क्या बताएं, सार समझो ना। यद इदम जगत भाति, ये संसार में जितनी भी चीजें प्रकाशित होती हैं, भाति माने प्रकाश, भा माने प्रकाश। जितनी चीजें प्रकाशित हो रही हैं वो सत का सत। तमेव परमेश, तमेव मंत्र में है ना, तमेव भांतम। तमेव का अर्थ क्या हुआ? परमेश्वरम, अपना आत्मा। उसी परमेश्वर अपनी आत्मा के होने पर सब चीज प्रकाशित होता है। क्यों? स्वतः भारूपत्वात्। अपना आत्मा कैसा है? परमेश्वर स्वरूप कैसा है? स्वतः, स्वतः भारूपत्वात्। वो स्वतः प्रकाश स्वरूप है, उसको किसी और घी और बाती की जरूरत नहीं है, किसी और चीज की जरूरत उसको नहीं है, वो स्वतः प्रकाश स्वरूप है। हाँ, भांतम माने दीप्यमानम, अनुभाति अनुदीप्यते। जब अपना वो परमेश्वर स्वरूप प्रकाशित होता है तो सारा जगत उसी के प्रकाश से प्रकाशित होता है, वो नहीं तो कुछ नहीं। दृष्टांत में समझ लो, दृष्टांत देते हैं। यथा, अब देखो दो तीन दृष्टांत ले रहे हैं। यथा जल उन्मुखादि अग्नि संयोगाद अग्निम दहंतम अनुदहति न स्वतः तद्वत् तस्यैव भाषा दीप्त्या सर्वम इदम सूर्याद जगत विभाति। जैसे अब यहाँ पर है पंक्ति को देखना, यथा जैसे जल, जल को ले आना अग्नि के साथ में, हाँ, उन्मुख आदि, उन्मुख को भी अग्नि के साथ में, तो जल और उन्मुख ये दोनों, उन्मुख माने कोयले का टुकड़ा, हाँ हाँ अंगारा लिखा होगा, लेकिन अंगारा कब होगा? हाँ, जब जब हम दुकान पर से कोयला खरीद के ले आए तो बड़ा बड़ा लाए ना उन्मुख, हाँ बड़ा बड़ा ले आए। या हो सकता है हमने वो लोहे का कोई टुकड़ा ले लिया, लोहे का टुकड़ा ले लिया, तो वो है उन्मुख। उन्मुख हम उसको कह रहे हैं। हाँ, उत जिसको आप ऊपर फेंको तो ऊपर टिके ना चला आवे, उन्मुख। हाँ, तो वह जो टुकड़ा है पत्थर का, उसका लोहे का या कोयले का, वह है उन्मुख। तो हुआ क्या, जल उन्मुख आदि ये दोनों चीज, और ऐसे और भी चीजें लो, लो, जोड़ लो, आदि माने और भी कई चीजें। अग्नि संयोगात, जब इनका अग्नि से संयोग हो गया, अग्नि से जुड़ गए, तब क्या कहते हो? दहंतम अनुदहति। तब आप कहते हो गर्म पानी से मेरा हाथ जल गया, अंगारे से हमारा हाथ जल गया। गरम तेल भी, हाँ, तेल, तेल का स्वभाव जलाना नहीं है, लेकिन गरम तेल से आप जल गए। हाँ, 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 साइलेंसर से, हाँ, तो साइलेंसर तो लोहा है, हाँ, उससे जल गए। क्यों? अग्नि का संयोग था, उसका अग्नि का संयोग था। या ये बार बार दृष्टांत दिया जाता है, तप्त लौह पिंडवत, तपाया हुआ लोहे का पिंड, हाँ, गरम तवा है, गरम तवा है, उससे जल जाता है। तो वो उसका स्वभाव जलाना नहीं है, उसमें जो जलाने की शक्ति आई है जल में या अंगारे में, वो किसके कारण आई है? अग्नि के कारण। इसलिए करें ना स्वतः, वो जला नहीं सकता स्वयं, तो तदवत उसी के जैसे तस्यैव भाषा, उसी परमात्मा के स्वरूप से, उसी के प्रकाश से दीप्त्या सर्वम इदम, ये सारा सृष्टि जगत सब कुछ प्रकाशित होता है। और उसी के प्रकाश से सूर्य आदि, ये अभी जो गिनाया सूर्य चंद्रमा तारे, ये सब उसी के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। हाँ, बिल्कुल स्पष्ट है, बिल्कुल साफ। आंख भी उसी के प्रकाश से प्रकाशित है, कान भी उसी की शक्ति से सुन रहे हैं, हाथ भी उसी के द्वारा काम कर रहे हैं। यही तो है, वो न शक्ति देवे तो ये सब में कोई शक्ति है नहीं। यत एवं, यत एवं, यत माने क्योंकि, एवं इस प्रकार से बात है, क्योंकि इस प्रकार से बात है, इसलिए तदेव ब्रह्म भाति च विभाति च, वही ब्रह्म वही आत्मा भाति च प्रकाशित होता है, विभाति च अन्यों को भी प्रकाशित करता है, स्वयं भी प्रकाशित है और अन्यों को भी वही प्रकाश देता रहता है। और तमाम तरह से, जैसे आप दृष्टांत ले लो, वही बिजली अनेक प्रकार से प्रकाशित हो रही, पीले बल्ब में भी, नीले बल्ब में भी, हरे में भी, सब में वही विद्युत प्रकाशमान। तत् यत एवं, क्योंकि इस प्रकार से ऐसी बात है, सिद्धांत पर बता दिया, इसलिए तदेव ब्रह्म, वही आत्मा ब्रह्म, भाति चा विभाति चा, वही प्रकाशित हो रहा है, विभाति चा तरह तरह नाम रूपों में विभाग प्रकाशित हो रहा है। चा कार्यगतेन विविधेन भाषा भाषा तस भाषातः भाषा, हाँ यहाँ पर ऐसा कार्यगतेन विविधेन भाषा अतः तस्य ब्रह्मणो भारूपत्वां स्वतो अवगम्यते। हाँ, यत एवं तदेव ब्रह्म भाति च विभाति च, प्रकाशित होता है, विभाति च औरों को भी प्रकाशित करता है तरह तरह रूप से। कार्यगतेन विविधेन, जितना कार्य के रूप में दिखाई पड़ रही सृष्टि उस सब में भाषा उसी का प्रकाश है। अतः यहां संधि विच्छेद कर लेना बात, अतः तस्य ब्रह्मणो, इसलिए उसी परमात्मा का स्वरूप भारूपत्वाम स्वतो अवगम्यते, उसका स्वरूप कैसा हो गया? भारूप, वो स्वयं प्रकाशमान है। क्योंकि स्वयं प्रकाशमान है इसीलिए वो सारे जगत को स्वयं स्वयं प्रकाशित होता है और अन्यों को भी वही प्रकाशित करता है। इसके अलावा और कोई बात नहीं है। अब इसको उपसंहार करें। न ही स्वतो अविद्यमानम भासनम अन्यस्य कर्तुम शक्नोति। देखो एक चीज और यहां कह रहे हैं, ना ही स्वतो अविद्यमानम भासमानम, ना को बाद में ले आना, फिर उसे वो ना को भाष्यकार की ये शैली को पढ़ सुनो। ही माने क्योंकि ऐसा समझो, स्वतः अविद्यमानम भास भासनम, भासनम माने जिस चीज में स्वयं प्रकाश की सामर्थ्य नहीं है, स्वतः अविद्यमानम भासनम, जिसमें अपने स्वयं प्रकाश की सामर्थ्य नहीं है, अन्यस्य कर्तुम न शक्नोति, तो दूसरे को भी वो प्रकाशित नहीं कर सकता। कितनी आसान सी बात है। ईंट है, वो न खुद को जानती है न किसी दूसरे को जानती। अच्छा, स्वतः प्रकाश, देखो ए, जिसमें स्वतः प्रकाश नहीं है वो दूसरे को भी प्रकाशित नहीं कर सकता। लालटेन दूसरे को प्रकाशित करती है कि नहीं? लालटेन में, मोमबत्ती में स्वतः प्रकाश नहीं है, उसमें घी है, बाती है, अनेक अनेक चीजें हैं, तब वो स्वतः प्रकाश नहीं है। हम उसको स्वतः, इसीलिए हमने एक दिन दृष्टांत दिया था मणि का, याद है ना, मणि का दृष्टांत दिया था। तो जो दीपक जल रहा है वो स्वतः प्रकाश नहीं। समझाने के लिए कई बार हम कह देते हैं कि जैसे प्रकाश है वो दूसरे को प्रकाशित करने में सामर्थ्यवान है कि नहीं? नहीं। कैसे? कैसे? मान लो दीपक जल रहा है, तेल बाती सब है, तो दूसरे को प्रकाशित करेगा कि नहीं?
वह प्रकाश भी तो भीतर के प्रकाश से दिखाई दे रहा।
वो ये चीज भाई, लालटेन आपने जला के रख दिया, ठीक है ना, और आप ही का पांव लालटेन से क्यों लड़ जा रहा है? वो मना कर देवे, ए बगल से आ, मैं यहां बैठा हूं। लालटेन के प्रकाश में, दीपक के प्रकाश में आप किताब को, पेन को, गिलास को कब जानते हो? जब आप आप स्वतः प्रकाश हो तो स्वतः प्रकाश आप हो, आप हो तो लालटेन के प्रकाश में जानते हो, अन्यथा लालटेन किसी को प्रकाशित करने की सामर्थ्य नहीं है। नहीं तो दूसरा वाला बत-, बोलना शुरू कर दे, उधर से जा मैं ईंट हूं, हाँ करता है वो, सामने से बड़ा बुलडोजर आ रहा है हट जाऊं, हाँ, होता है कभी ऐसा? नहीं समझ आ रही बात। हाँ,
हमारा आत्मा रूपी सूर्य जब उगेगा तभी सब दिखेगा।
चाहे लालटेन हो, चाहे बल्ब हो, चाहे बिजली हो, और क्या। हाँ, मुंदो आंख कतौ कछु नहीं, हाँ तो और क्या। जो वस्तु स्वतः प्रकाश वाली होगी अपना आत्मा, वही सबको प्रकाशित करता है। जिस वस्तु में स्वतः प्रकाशन की सामर्थ्य नहीं है वो किसी दूसरे को भी प्रकाशित नहीं कर सकती। एक बढ़िया विचार है आप लोगों के काम के, है ना, प्रमोद वगैरह। कई बार तुम लोगों से ऐसी लोग बात पूछ सकते हैं, महाराज ऐसा भी हमने सुना है कि हाथ रखो और शक्तिपात हो जावे, हाथ रखो शक्तिपात हो जावे और ज्ञान हमको हो जावे। हाँ, ऐसा भी आप सुना है, ऐसा भी होता है, शक्तिपात होता है। तो अब उसमें एक बात हमेशा ध्यान रखना, हमेशा इस बात को, वो जो महात्मा होगा, जो ऐसा साधक होगा, सिद्ध महात्मा, वो जिस प्रकार की साधना करने वाला होगा उसी की शक्तिपात कर पाएगा। नहीं समझ आया? अगर मान लो वो महात्मा योग साधन वाला है, वेदांत का बिल्कुल जरा भी स्वाध्याय नहीं किया, ब्रह्म विचार किया नहीं उसने, और योग का साधन है, तो योग से विभूतियां आती हैं, उसमें सिद्धियों का वर्णन आता है विभूति पाद में, तो वो हाथ रख देगा, शक्तिपात करेगा तो विभूति का दर्शन हो जाएगा, लेकिन तत्व ज्ञान नहीं होगा। ठीक है, समझ आना चाहिए ना। अगर मान लो कोई मंत्र का जानकार है और वो शक्तिपात करेगा, हाथ रखेगा, तो उस मंत्र का अर्थ ज्ञान हो जाएगा, ब्रह्म का ज्ञान नहीं होगा ना।
गुरुदेव रामकृष्ण परमहंस ने विवेकानंद को जब शक्तिपात
रामकृष्ण को ज्ञानी समझते हो कि अज्ञानी? हम क्या करें, जिसके पास जो सामर्थ्य होगा वही तो देगा ना, जिसके पास जो शक्ति होगी। हाँ, आप, हम अपने बच्चे को धन दे सकते हैं क्योंकि धन की शक्ति मेरे पास है, जमीन की शक्ति हम दे सकते हैं, यही तो ना। और हमारे पास जमीन ना हो और बेटे पर शक्तिपात करके दिखाओ, जमीन दे दो 5 बीघा, हाँ, जब मेरे पास है ही नहीं तो, तो जिस मार्ग की साधना करने वाला होगा वो शक्तिपात जब करेगा तो वही देख देगा ना, अन्य को नहीं करा पाएगा, दूसरी चीज नहीं करा पा। अच्छा, जो भगवान का दर्शन कर लिया होगा, वेदांती नहीं है, उपासना है, उपासना करके उसने भगवान के किसी एक इष्ट देव का दर्शन कर लिया, वो शक्तिपात करेगा तो अपने आराध्य का दर्शन करा देवेगा, सर्वात्मा ब्रह्म का ज्ञान वो नहीं करा सकता ना। नहीं समझ आ रहा है? हाँ, ये, हाँ, मुक्ति नहीं दे सकता वो। अब अंतिम बात कह रहा हूं, जो स्वयं मुक्त नहीं होगा मुक्त नहीं दे सकता। हाँ, ऐसे लिए हाँ, तुम लोग शक्तिपात वगैरह बड़ा इस पर जो है चर्चा होती है ना योग में, खास करके। एक परमहंस योगानंद एक थे, परमहंस योगानंद करके, परमहंस योगानंद, उन्होंने एक पुस्तक लिखी ऑटोबायोग्राफी योगी, और वो विदेश में बहुत मशहूर हुई, विदेश में बहुत मशहूर हुई। उसका हिंदी अनुवाद किया फिर योगी कथा मृत के नाम से, और उसके ऊपर फिर जो है कोई लाहिड़ी महाशय, कोई अमुक अमुक, तो उनका शक्तिपात करने वाला फिर वही दर्शन करावेगा ना। हाँ, हाँ। ओ हमारे गुरुजी एक दिन हरिद्वार में भी थे और उसी समय बंबई में भी मिठाई की दुकान पर बैठ के मिठाई खा रहे थे। हाँ, एक ही दिन में एक ही समय पर वहां भी थे और वहां एक ही से, हाँ एक ही से। अब जब एक वही महात्मा वहां भी था वहां भी था, तो दो जगह हो गया, तो देश पर छिन्न हुआ कि नहीं, काल पर छिन्न हुए कि नहीं, वस्तु पर छिन्न हुए कि नहीं, तो सर्वात्मा ब्रह्म का बोध तो नहीं, वो चमत्कार है, वो सिद्धि है। तो इसीलिए जो स्वयं स्वप्रकाश नहीं होगा वो दूसरे को भी स्वप्रकाशित प्रकाशित नहीं कर सकता। ठीक है, तो उस शक्तिपात का ऐसे प्रश्न कभी कोई कर सकता है। तो शक्तिपात होता है, हम उसका खंडन नहीं करेंगे, कभी भी खंडन नहीं करना। शक्तिपात होता है, लेकिन वो आचार में जो शक्ति होगी उसी का शक्तिपात करेगा ना। वो योग वाला होगा तो योग का, भक्ति वाला होगा तो भक्ति का, है ना, मुक्ति वाला ज्ञान वाला होगा तो मुक्ति का, वही कर सकता है। क्योंकि भगवान शंकराचार्य ने एक दृष्टि दिया और त्रोटकाचार्य के भीतर से सबका सब स्त्रोत्र निकलने शुरू हो गए। वो क्या हुआ?
वो शक्तिपात है, शक्तिपात का कभी खंडन मत करना। हाँ, ये, ये हमेशा के लिए खंडन नहीं करना, लेकिन उसमें एक सीमा आपको बनानी पड़ेगी कि जो, जो अमुक अमुक वाला होगा वो वही बात शक्तिपात में दे सकता है। जो स्वयं मुक्त नहीं होगा दूसरे को भी मुक्त नहीं, जो स्वयं आनंदित नहीं होगा दूसरे को भी आनंदित नहीं कर सकता। बस हाँ, दो लाइन, जो स्वयं, स्वयं सुखी नहीं होगा वो दूसरे को भी सुख दे नहीं सकता। बस और क्या। ना ही स्वतो अविद्यमानम भासनम, जिसके भीतर अपने आप में प्रकाश नहीं है, अन्यस कर्तुम न शक्नोति, वो किसी और को भी प्रकाशित नहीं करेगा। अरे घटा घटादीनाम घटादीनाम अन्य अवभासकत्वात्, अन्य अवभासकत्वात् अदर्शनात् भारूपाणाम चा इत्यादीनाम तदर्शनात्। देखो जैसे घटादि नाम, जैसे घट है, घट में स्वयं प्रकाश नहीं है तो दूसरे को भी वो प्रकाशित नहीं, तो घटादि नाम घट आदि जितने घट पट इत्यादि, अन्य अवभासकत्वात् किसी और दीपक आदि के प्रकाश से प्रकाशित होता है, वो जड़ है। तो अदर्शनात् तो उसमें दिखाई पड़ता है क्या, क्या दिखाई पड़ता है? भारूपाणाम अदर्शनात्, उसमें प्रकाश रूपता दिखाई ही नहीं पड़ती। जब वो घट आदि पट आदि उसमें प्रकाश करने की सामर्थ्य नहीं है तो वो दूसरे को भी प्रकाशित नहीं कर सकता। इसी प्रकार से चा आदित्यानाम आदित्य आदि नाम तदर्शनात्, आप निश्चित समझो आदित्य भी, चंद्रमा का तो आप लोग विज्ञान वाले समझ गए कि चंद्रमा में अपना कोई प्रकाश नहीं, इतना तो चंद्रमा का तो समझ गए है ना, वो किसी और के प्रकाश से प्रकाशित हो रहा, इतना तो समझ गए। यहां तक कि बिजली भी जो कड़कती है वो भी प्रकाश नहीं है, बल्कि बादल के घर्षण से उत्पन्न होने वाले वो शक्ति है। बादल का जब टकराव होता है तो बिजली पैदा होती है, तो वो बिजली हमको प्रकाश वाली दिखाई पड़ती है, वो स्वतः प्रकाश वाली ही नहीं है, यही ना। तो ऐसे समझ लो कि फिर सूर्य भी, सूर्य भी स्वतः प्रकाश नहीं है। कभी कभी समझाने के लिए हम कह देंगे कि सूर्य स्वयं प्रकाश है, अन्यथा सूर्य भी किसी और के प्रकाश से प्रकाशित हो रहा है। ना तत्र सूर्यो भाति, उस आत्मा को सूर्य प्रकाशित नहीं कर सकता। इति यहां पर समाप्त हो गया बात।
हाँ, अब देखो, यत तत् ज्योतिषाम ज्योतिर्ब्रह्म तदेव सत्यम। यत जो तत्, यत जो तत् ज्योतिषाम ज्योति, वो जो ज्योतियों की भी ज्योति है आत्मज्योति ब्रह्म, तदेव सत्यम, वही आत्मा ही ब्रह्म है, वही सत्य है। आत्मा ही ब्रह्म है, वही सत्य है। उसके अलावा सर्वम तद विकारम वाचारंभणम विकारो नाम ध्येयम। उसके अलावा जितना भी कुछ दिखाई पड़ता है अपना वो ज्योतियों का ज्योति जो अपना आत्मा है वही सत्य है। उसके अलावा जितना भी दिखाई पड़ता है सब अपनी आत्मा का विकार है, उसी से सब पैदा हुआ कार्य है। तो कैसा है जो पैदा हुआ? वाचारंभणम विकारो नामधेय मात्रम, वो केवल वाणी का विकार है, नाम है और क्या। ये बार बार पढ़े हो, वाचारंभणम विकारो नामधेय मृतिका इत्येव सत्यम, ये बार बार पढ़े हो, वही चीज करें। बाकी सारा का सारा सबका सब नाम ध्येय मात्रम। नाम ध्येय मात्रम माने नाम और रूप, ये सब का सब केवल वाणी का, वाणी से बोलने का है। और इसलिए क्या है? अनृतम। वो सब का सब कैसा हो गया? अनृत हो गया। आत्मा सत्य है, बाकी जगत पूरा का पूरा अनृतम, झूठा है। इतरत, इतरत ये संधि विच्छेद करना, नाम ध्येय मात्रम, फिर अनृतम, इतरत इति एतम अर्थम विस्तरेण हेतुतः। इतरत उसी अपनी आत्मा के ऊपर ये सारा का सारा जगत कल्पित है। अपने आत्मा के ऊपर सारा जगत कल्पित है। सबका सब वाणी का केवल वाचारंभण है, विकारी का बात है। एतम अर्थम, इसी बात को समझाने के लिए विस्तरेण हेतुतः प्रतिपादितम, जिसका पहले बहुत अच्छी तरह से हेतु के साथ प्रतिपादन किया जा चुका है। हाँ देखो फिर से समझ लो, हाँ पूरा पूरी पंक्ति को फिर से ऊपर से देखो तो स्पष्ट होगा। यत जो तत् ज्योतिषाम ज्योति, वो जो ज्योतियों का भी ज्योति है, प्रकाश का भी प्रकाश है, वही ब्रह्म, वो ब्रह्म है। तदेव सत्यम, वही सत्य है। सर्वम तद विकारी, तद विकारम, उसके अलावा जितना भी कुछ है वो सब क्या है? कार्य है, विकार है, उत्पन्न हुआ है। और उत्पन्न हुआ तो कैसा हो गया? वाचारंभणम विकारो नामधेय मात्रम, वो सब केवल वाणी का जमा खर्च है, वो सब केवल वाणी का जमा खर्च है। कौन? नाम और रूप। और चूंकि वो वाणी का जमा खर्च है इसलिए अनृतम, इसलिए वो झूठा है। इतरत, इसके अतिरिक्त एतम अर्थम, इसी अर्थ को विस्तरेण हेतुतः, विस्तार पूर्वक हेतु के सहित प्रतिपादितम, पहले प्रतिपादन किया जा चुका है कि आत्मा सत्य है, बाकी सारा जगत केवल नाम रूप उत्पन्न हुआ, ये परम सत्य नहीं है, बताया जा चुका है। अब निगमन स्थानीयेन मंत्रेण पुनः उपसंहरति, अंत में उसी का निगमन करने के लिए उपसंहार किया जा रहा है। निगमन समझे, पांच प्रतिज्ञा होती थी ना, पंच अवयव, पंचांग, प्रतिज्ञा, हेतु, दृष्टांत, उपनय और निगमन हो गया ना। तो प्रतिज्ञा, प्रतिज्ञा हो गई, हेतु, देखो हेतु आ गए। प्रतिज्ञा क्या थी कि वही प्रकाश का भी प्रकाश वही है, वही परम सत्य है, आत्मा ही परम सत्य है, दिव्यो ह्यमूर्ता पुरुषः, वही परम सत्य है। ये प्रतिज्ञा थी, उसका हेतु पूरा समझा दिया, क्यों क्यों सारा समझा दिया। दृष्टांत में कई बार ले आए घट का, जल का दृष्टांत, और अब निगमन कर देते हैं। ये अंतिम मंत्र निगमन का है। ब्रह्मैवेदमृतं पुरस्तात् ब्रह्म पश्चात ब्रह्म दक्षिणतः चोत्तरेण अधश्चोर्ध्वं च प्रसितं ब्रह्म इदं विश्वमिदं वरिष्ठम्। अभी अथर्ववेद का है ना, तो अथर्ववेद में सब मिश्रित है, यहाँ कोई नियत छंद नहीं, क्योंकि नियत छंद पादावसान एक बार रटाया था है ना। ऋग्वेद कैसा है? नियत छंद। यजुर्वेद अनियत छंद, सामवेद गायन प्रधान, और अथर्ववेद में सब चीजें आ जाती हैं, तो इसलिए यहाँ पर नियत छंद नहीं। ब्रह्म एव इदम अमृतम पुरः, पुरः माने सामने, पुरा कहते हैं सामने को, ये सामने, पुरः, ये पहले लो, पुराह सामने, इदम अमृतम ब्रह्म एव, अब इतने का इतने का आप अन्वय करना, इदम पुराह पुराह इदम अमृतम ब्रह्म एव, संधि कर पा रहे हो कि नहीं? ब्रह्म धन एव धन इदम धन अमृतम, इतना जोड़ोगे तब एक शब्द बना है, ब्रह्म धन एव धन इदम धन अमृतम। हाँ, पुरः, तो पुरः माने सामने, सामने इदम अमृतम ब्रह्म एव, ये जो सामने जितना कुछ दिखाई पड़ रहा है ये सब का सब ब्रह्म ही है। तो कितना आसान सा है मंत्र समझना।
तो पीछे देखो, हाँ देखो, हाँ पुरस्तात् ब्रह्म पश्चात, हाँ ब्रह्म पश्चात पीछे भी कौन है अब? ब्रह्म ही है। हाँ ब्रह्म दक्षिणतः, दाएं तरफ भी जितना कुछ है वो सब ब्रह्म है। चा उत्तरेण, उत्तर दिशा में जितना कुछ भी है वो सब का सब ब्रह्म ही। लो सामने सब ब्रह्म, पीछे भी ब्रह्म, दाएं भी ब्रह्म, बाएं भी ब्रह्म, हो गया इतना। तो अब और कहां? अधश्च, अधस माने नीचे जितना कुछ है सब ब्रह्म है। ऊर्ध्वम च, ऊपर जितना कुछ है वो सब का सब ब्रह्म है। प्रसितम माने फैलना, विस्तार, विस्तार। प्रसितम ब्रह्म एव इदम विश्वम, ये जितना भी कुछ है वो सब का सब ब्रह्म ही है। असल में इदम ब्रह्म वरिष्ठम, ब्रह्म एव इदम वरिष्ठम विश्वम, ये सारा का सारा जगत के रूप में दिखाई पड़ने वाला ये वरिष्ठ श्रेष्ठतम ब्रह्म ही है। उस ब्रह्म के अलावा यहाँ और कुछ भी नहीं है। तो ब्रह्म ही, लेकिन बस जीव जब उसमें अपना अहम जोड़ देता है ना, मुझको ये पसंद है, मुझको ये पसंद नहीं है, हाँ, तब बन कौन गया? मुझको पसंद है, भोक्ता बन गया। मैं ऐसा करूंगा, कौन बन गया? आप कर्ता बन गया। कर्ता भोक्ता बन करके फिर ए जीव तब ते जीव भयो संसार है। तो चेतन ही, लेकिन चिदाभास बन गए बस। हाँ, जिस क्षण अपना ये अहम विसर्जित हो जाए, बार बार पढ़ते हो सुनते हो कि अहंकार ही तो बाधा है, अपना अहम ही तो समस्या है। जहां अहम हटा तो बचा क्या फिर? बस ब्रह्म एव इदम सर्वम, ये सब का सब। अब जो एक पंक्ति सुनिए ना, सर्वम खलु इदम ब्रह्म, बस देख लो, सर्वम सब कुछ केवल ब्रह्म ही है, है ना। भाष्य देखो, ब्रह्म एव उक्त लक्षणम इदम यत् पुरस्ताद अग्रे ब्रह्म एव अविद्या दृष्टीनां प्रत्यवभासमानम प्रत्यवभासमानम तथा पश्चात ब्रह्म तथा दक्षिणतः च तथा उत्तरेण। हाँ, इतने देख लो। ब्रह्म एव उक्त लक्षणम, ये सब का सब ब्रह्म ही है, जैसा पहले उसका लक्षण बताया गया है। कैसा लक्षण बताया गया है पहले? हिरण्मये परे कोशे बीरजम ब्रह्म निष्कलम, वो जैसा बताया गया, जो उसका लक्षण बताया गया वो कैसा है? यत् पुरस्ताद अग्रे, पूरा का पूरा सामने जितना कुछ बताया जा रहा है वो सब वही ब्रह्म ही है, वही ब्रह्म ही है।
ब्रह्म कहाँ दिख रहा है? हमको तो घर दिख रहा है, हमको तो पेड़ दिखाई पड़ रहा है, ये भैंसा आ रहा है मारेगा मुझको सींग से। बोले ये जो तुमको दिखाई पड़ रहा है ना, ये अविद्या दृष्टि नाम प्रत्यवभासमानम, ये आपको जो लग रहा है ना, ये अविद्या के कारण लग रहा है। अविद्या दृष्टि नाम प्रति अवभासमानम, अज्ञान के कारण, अविद्या के कारण आपको लग रहा है कि ये घर है, पट है, अमुक अमुक भेद दिखाई पड़ रहा है। तत्व दृष्टि से तो वहां पर एकमात्र ब्रह्म। अब वो दृष्टांत ले आओ, घट कुल्हड़ का, मिट्टी का। हाँ, आपको जो घड़ा, कुल्हड़, सकोरा, सुराही दिख रहा है, या सुनार के यहाँ आभूषण भिन्न भिन्न दिखाई पड़ रहा है, ये दोनों दृष्टांत को लाके समझो क्या है वास्तव में। हाँ? हाँ, वहां जितने बर्तन दिखाई पड़ रहे हैं सब मिट्टी है, जितने आभूषण दिखाई पड़ रहे हैं सब क्या है? सोना है, सब सोना ही है।
मिट्टी ही माना जाए क्योंकि सोना भी तो मिट्टी है।
आ चलो वो भी मान लो, आपका आपका विचार आपको मुबारक, हम कौन सा विरोध करते हैं। हाँ? अब कुछ भी हो, दृष्टि की बात है। आपकी दृष्टि नाम रूप पर है कि आपकी दृष्टि तत्व पर है, बस यही तो बात है। तो अगर नाम रूप देख रहे हो तो आपको लगेगा कि ये पेड़ है, ये जानवर है, ये देवता है, दैत्य है, यही ना। और तत्व पर दृष्टि गई तो सबका सब। तो जब तक आपको भेद वाला दिखाई पड़ता है वो अविद्या दृष्टि नाम प्रत्यवभासमानम। अविद्या दृष्टि से जो आपको अलग अलग नाम रूप वाला दिखाई पड़ रहा है वही वही ब्रह्म है, वही सामने ब्रह्म है। क्या हुआ? ये हमारा दुश्मन और ब्रह्म है, <laughs> ये हमारा शत्रु और ब्रह्म है। बोले समझो तो वही ब्रह्म है। शत्रुवत व्यवहार उसका अंतःकरण कर रहा है, उसकी बुद्धि कर रही है। और किसको शत्रु मान रहा है? आपके शरीर को ना। हाँ, आपके शरीर को ही तो शत्रु समझ रहा है। आपके अंतःकरण, आपके विचार को अपना शत्रु समझ रहा है। आप तो तय कर लिए हो ना कि अंतःकरण मैं हूं ही नहीं, जो आप चेतन हो वही वो सारे जगत में दिख रहा है। अब इसी बात को पूरा आगे देख लो। तथा पश्चात ब्रह्म, पीछे भी वही ब्रह्म है सबका सब। तथा दक्षिणतः, दक्षिण दिशा में भी जो कुछ है सब ब्रह्म है। तथा उत्तरेण, उत्तर की तरफ में जो है वही सब ब्रह्म है। तथा एव अधः, तथा एव अधः, नीचे जो है वो सब का सब ब्रह्म है।
अधस्तात् तथा एव अधस्तात् ऊर्ध्वम च, ऊपर जो कुछ है वो सब का सब ब्रह्म है। सर्वतः अन्यत इव, सर्वतः अन्यत इव कार्य कारेण प्रसितम प्रगतम नाम रूपवत अवभासमानम। सर्वतः पूरा ब्रह्मांड अन्यत इव, जो लगता है कि हमसे अलग है और जिसमें कार्य कारण की दृष्टि दिखाई पड़ती है कि हम बीज बोए तो उससे अंकुर निकला, कार्य कारण का उसमें दिखाई पड़ता है। और कार्य कारण के रूप से ये जितना प्रसृत माने ये जितना विस्तार को प्राप्त हुआ, विस्तृत ये जितना जगत है, ये सब का सब नाम रूप वाला जगत, नाम रूपवत अवभासमानम, नाम रूप वाला जो जगत है, अन्यत इव आपको अलग जैसा लगता है, लेकिन असल में ये सब का सब ब्रह्म, सब ब्रह्म, सर्वम खलु इदम ब्रह्म। वो जो पढ़ते हो अब यहां पर सिद्ध करो, सिया राम मैं सब जग जानी। हाय हाय, अब क्या बचा? सिया राम मैं सब जग जानी, काराहु प्रणाम जोर युग पानी। हो गया पूरा स्पष्ट है? हाँ, तो निज प्रभु मैं देखें जगत कैसन करें विरोध। कितना स्पष्ट है सब। तभी समझ में आता है जब उपनिषद का श्रवण मनन होता है, नहीं तो नहीं समझ में आता। देखो, हाँ, किम बहुना, अब और क्या ज्यादा कहें। देखो किम बहुना और क्या कहें। ब्रह्म एव इदम विश्वम समस्तम इदम जगत वरिष्ठम वर्तमम। किम बहुना और क्या कहें, ब्रह्म एव इदम विश्वम, ये सारा दुनिया जितना कुछ है सब क्या है? ब्रह्म ही है। हाँ, अरे आप लोग तो पूरे समझ गए। समस्तम इदम, हाँ, ये सारा जगत जितना कुछ दिखाई पड़ा, यत किंच जगत्याम जगत ईशावास्य तम सर्वम, सब यत किंच जगत सब वही है। अच्छा, फिर जब ब्रह्म है तो क्या हुआ? ब्रह्म है तो हल्का होगा, छोटा होगा? आ, नहीं, फिर छोटा नहीं है, जगत वरिष्ठम, ये सब श्रेष्ठतम वर्तमम, क्योंकि परमात्मा है, ब्रह्म स्वरूप है, तो सब श्रेष्ठ है, सब उसी परमेश्वर का स्वरूप है। लेकिन हमको तो लगता नहीं भाई, कुछ भी कहो, हमको लगता नहीं कि ये ब्रह्म है। पड़ोसी तो ब्रह्म नहीं लगता, हाँ, है ना? अब अब कितना, हाँ, हम पड़ोसी को और ब्रह्म, हाँ, और कितने लोगों को गुरुजी ब्रह्म नहीं लगते। <laughs> तो हमको तो लगता नहीं, तो क्या करें? तो अगला देखो, आप अब्रह्म प्रत्यय सर्वो अविद्या मात्रो रज्ज्वाम यु सर्व प्रत्यय। अब्रह्म प्रत्यय, जो आपको ऐसा लगता है कि ये ब्रह्म नहीं है, ये ब्रह्म नहीं है, ये आत्मा नहीं है, तो दुष्ट है, ये पापी है, ये दुर्वासा है, ये गुस्से वाला है, ये जो आपको लगता है, ये सब का सब जितनी वृत्तियां हैं अविद्या मात्र, अज्ञान के कारण आप में है। कैसे है? जैसे रस्सी पर देखो कितना स्पष्ट है। जितना आपको भेद वाला जगत दिखाई पड़ता है, लगता है, वो सब समझ लो कि रस्सी पर सांप के जैसे आपकी नासमझी है, भ्रम है। वास्तव में तो ब्रह्म एव एकम परमार्थ सत्यम, ब्रह्म ही एकमात्र, ब्रह्म एव एकम, ब्रह्म ही, ब्रह्म एव, एव माने ही, ब्रह्म ही, और एक ही ब्रह्म, अलग अलग ब्रह्म नहीं, एक ब्रह्म ही परमार्थ सत्यम, परम सत्य है। अब क्या कहें, इति वेदानुशासनम, यही वेद का अनुशासन है, यही श्रुति का उपदेश है। सारे वेद सारे शास्त्र आपको यही समझा रहे हैं, समझो। हाँ, वही ब्रह्म स्वरूप ही सारी सृष्टि है, उसके अतिरिक्त और कुछ भी ही नहीं है। और
जगत, जगत रज्जु स्थानी है और ब्रह्म जो है सर्पस्थानी है।
बिल्कुल बताओ प्रमोद, बताओ। जगत, जगत रज्जु स्थानी है और ब्रह्म सर्प स्थानी, यही शब्द बोला था, है ना? जगत रज्जु स्थानी है और ब्रह्म सर्प स्थानी है। कहना क्या चाह रहे हो?
सर्प पे हमें रज्जु दिख रही है,
सर्प पे रज्जु कि रज्जु पर सर्प?
रज्जु पर सर्प,
यही तो गड़बड़ कर गए, शब्द बोलने में गड़बड़ कर गए थे।
रज्जु पर सर्प,
बात जो तुम कह रहे थे वो कोई गलत नहीं, लेकिन बोलने में जो है बिल्कुल बदल गए थे तुम। 36 का जो है 63 बना दिया था, है ना? ऐसे किया था ना? कौन लक्ष्मण सिंह, तुम्हारे दोस्त हैं दोनों। हाँ? हाँ। कहना चाहिए था कुछ और और बोले कुछ, तो वो शब्द ही गड़बड़ हो गया था तुम्हारा, है ना? अब समझ आ गया कहाँ गड़बड़ हुआ था। जगत, जगत रज्जु स्थानी नहीं है, जगत सर्प स्थानी है और ब्रह्म रज्जु स्थानी है।
ब्रह्म रज्जु, रज्जु।
बिल्कुल सत्य तो केवल वह ब्रह्म है। हाँ, ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, जीवो ब्रह्मैव ना परः इति वेदानुशासन, ना परः इति वेदानुशासन।
वो ब्रह्म ही ना परः इति वेदानुशासन। वो ब्रह्म ही <laughs> तो वो तो शेर तो आए तो खा जाएगा हमको, फिर तो वो तो हम, हमको नहीं ब्रह्म देख रहा है, वो तो खा जाएगा। हाँ, किसको खा जाएगा? शरीर को कि आत्मा को? वो तलवार लेके गर्दन काटेगा किसको, शरीर को कि आत्मा? तो ब्रह्म दृष्टि से, ब्रह्म दृष्टि से वो ब्रह्म है। व्यवहार दृष्टि से तलवार लेके आ रहा है तो हम भागेंगे। सुना नहीं है वो पलायनोपि मिथ्या, सुना नहीं है?
जी शंकराचार्य जी ने चांडाल से कहा
हाँ, तो कि कुत्ता मिथ्या है, स्वाना मिथ्या, स्वान तो मिथ्या है, मिथ्या है, तो उनका पलायनोपि मिथ्या। हाँ, हाँ, तो मेरा भागना भी तो कौन सा सत्य है? तो ये है व्यवहारिक सत्ता। फिर वो अभी जगदानंद महाराज तीन भेद कर देंगे, पारमार्थिक सत्ता, व्यवहारिक सत्ता और प्रातिभासिक सत्ता।
प्रातिभासिक
तो व्यवहारिक सत्ता है, व्यवहारिक सत्ता में हम प्रवचन कर रहे हैं, तुम सुन रहे हो। व्यवहारिक सत्ता में भूख लगी है तो हमने रोटी खाई। व्यवहारिक सत्ता में हमको आधार कार्ड भी बनवाना है, पासपोर्ट भी चाहिए क्योंकि मॉरिशस जाना है, है ना। अब देखो ये व्यवहारिक सत्ता में है, और तत्व दृष्टि से मॉरिशस भी ब्रह्म है और लखनऊ भी ब्रह्म है। व्यवहारिक सत्ता है। तो ऐसे जैसे यहाँ सुन रहे हो वैसे घर में टीवी में लगा लो, सुन लो, यूट्यूब पर सब भरा पड़ा है। हाँ, घर में बड़ा सा टीवी लगा लो, यूट्यूब लगेगा गुरुजी सामने बैठ के सुना रहे हैं, बैठ के सुन लो। अब वो श्रद्धा आती है कि नहीं आती है, वो हृदय का भाव बनता है कि नहीं बनता, जो यहाँ बैठ करके चित्त का निर्माण होता है। करके देखो सुन करके चित्त का निर्माण होता है, करके देखो सुन करके चित्त का निर्माण होता है, करके देखो चित्त का निर्माण होता है, करके देखो।
जड़ को कैसे प्रकाश
बिजली कहाँ से बनी? पानी से। तो बिजली जड़ है कि जो है चेतन? और बल्ब भी जड़ है, फिर भी प्रकाश हो रहा है। लो इतना आसान। बिजली भी जड़ है, ये आपने कह दिया बिजली भी जड़ है, है ना, बल्ब भी जड़ है, और बिजली जो है,
दोनों को देखने वाला मैं।
हाँ, मैं प्रकाश स्वरूप हूँ। ना बिजली, ना बिजली प्रकाश स्वरूप है, ना बल्ब प्रकाश स्वरूप है। हाँ, प्रकाश स्वरूप तो केवल मैं हूँ, बस। बिजली भी एक व्यवहार में है, बल्ब भी व्यवहार में है। क्रिया तो पंखे में दिखाई पड़ रही है, जड़ है लेकिन क्रिया दिखाई पड़ रही। किसी ने कहा आंख खोल रहा है, आंख खोल रहा है इसलिए ना, हाँ, अरे एक क्रिया को आधार मान करके चेतन को नहीं स्वीकार कर पाओगे, क्योंकि क्रिया तो हमेशा जड़ में भी दिखती, और शरीर, और शरीर मर गया तब भी उसमें जो है बॉडी जो है वो डिकम्पोज तो हो रही है ना, तो, तो फिर <laughs> तो क्रिया तो मरे हुए शरीर में भी दिख रही है, तो उससे क्या हुआ?
वो भी ब्रह्म होता है। जी, जीवाणु पैदा होंगे,
तो वो क्रिया, क्रिया वो ब्रह्म का लक्षण नहीं है। हाँ, वो, वो केवल प्रकाश, ब्रह्म एव, ब्रह्म एव इदम सर्वम।
ब्रह्म ही होता है।
हाँ, बस। इसलिए हर हाल ब्रह्म का स्वरूप क्या हुआ? सत चित आनंद। याद है ना, एक दिन शायद हमने इसी पढ़ाने में कहा था, यहीं पर कहा था कि अन्नमय कोश का धर्म है अस्थि जायते वर्धते, ये है। प्राणमय कोश का धर्म है भूख और प्यास, यही ना। मनोमय कोश का धर्म है संकल्प और विकल्प। विज्ञानमय कोश का धर्म है ज्ञातापना, हाँ विचार, हाँ ज्ञातापना।
निश्चयात्मक
और आनंदमय कोश का धर्म है प्रिय मोद और प्रमोद, याद है ना। तस्य प्रियमेव शिरः, याद आया? तस्य प्रियमेव शिरः मोद उत्तर पक्ष प्रमोद दक्षिण पक्ष ब्रह्मपुच्छम प्रतिष्ठा, पढ़ते हो, याद है ना। तो आनंदमय कोश में कौन आया? प्रिय मोद और प्रमेय, ठीक है, वहां आनंद हो गया। तो दुख कहां पर है?
बेवकूफ, आप कहते हैं बेवकूफी में है।
हाँ? याद है ना, उस दिन मैंने शायद विचार, दुख कहाँ है? अन्नमय कोश में नहीं, प्राणमय कोश में भूख प्यास, मनोमय कोश में केवल संकल्प विकल्प, विज्ञानमय कोश में विचार ज्ञान, आनंदमय कोश में प्रिय मोद प्रमोद। तो ब्रह्मानंद की मीमांसा है, इतना होगा तो एक आना आनंद, इतना होगा तो सोलह आना आनंद। दुख, दुख का कोई विचार ही नहीं है। दुख कहाँ है? क्यों? क्योंकि आपका स्वरूप सच्चिदानंद है, इसलिए आनंद में रहो, बढ़िया मस्त रहो, हाय हाय मत करो। हाँ, नौकरी लग जाए भी तो भी और छूट जाए <laughs> गड़बड़ है, है ना। बस जहां आपने अपने मन के अनुकूल होने वाले को समझा, हमारे मन के अनुसार हो वह तो हम सुखी, मन के अनुसार नहीं होता तो हम दुखी। तो आप दुखी सुखी होते रहो, जीव हो, फिर फिर आप जीव हो, फिर आप जीव हो, हाँ, फिर आप जन्मो और मरो। ओम भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा, भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्रा, स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनुभिः।
स्तुष्टुवागुंसस्तनूभिः व्यशेम देवहितं यदायुः। स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमि, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ शान्ति शान्ति शान्ति। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते, पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्ति शान्ति शान्ति। हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।